असलाम अलेकुम आज बनाएंगे रुम्जान स्पेशल दहीं बड़े या फिर इसको दहीं भले भी बोल सकते हैं तो समय पहले यहाँ पर माश की दाल को हमने भीगा कर रख लिया था एक घंटा पहले और मूं की दाल को भीगा कर रख लिया था इन दोनों को एक घंटा पहले हम भीगा कर रख लेंगे उसके बाद डालेंगे हरी मिर्चे साबित और सॉल्ट टो टेस्ट डाल कर इसको हम ग्राइड कर लेंगे बस यह दो ही इंग्रिडेंट है इसके अंदर पानी इसमें बिल्कुल शामिल करना नहीं है यह पानी के बगएर ही इसको ग्राइड करना है और यह हल्दी तरीखे से यह मूंग डाल और माश की दाल के नहीं भले तयार होंगे और इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम उसके बाद एक बॉल में पानी लेंगे और यह बैटर को उसमें दाल कर हम देखेंगे उसका थिक्निस और इसका थिक्निस देख सकते हैं बिल्कुल correct है इसके बाद एक कडाई में हम तेल चड़ाएंगे तेल को अच्छा गरम करेंगे इस तरीखे से गोल-गोल हम यहाँ पर इसके भजिये तलिएंगे दहीं बड़ों का शेप कोई भी हम यहाँ पर दे सकते हैं मेडियम फ्लेम पर रखकर यहाँ पर इसको फ्राई करेंगे हम ताकि यह अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए हलके ब्राउन होने पर इसको टर्न करके इसका और एक साइट फ्राई करेंगे यह बहुत ही टेस्टी और लजीज बनकर तयार होते हैं माश की दाल के दहीं भले इसको ज़रूर ट्राई करेंगे अपने घर में इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे यह अंदर तक अच्छे से डी फ्राई हो गए हैं अब साथ में हम इसका दहीं तयार कर लेंगे दहीं को यहाँ पर फेट यह हैं हमने उसके बाद इसमें लाल मिर्च पोड़र शामिल करेंगे इसमें थोड़ा सा शामिल करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम दहीं भलों को साथ फ्राई करने के साथ साथ ही यहाँ पर पानी में हमने डाल दिया था उसको ताकि यह स्पोंजी हो जाए इसमें हलका हलका सा इसमें ऐसा हाथ रखकर पानी इसमें से निकाल लेंगे और दहीं को बगार देंगे जीरा और करिया पाक से यह उपर से सारा बगार डाल कर इसको ढाक लेंगे बहतरीन खुझबो इसके अंदर आ जाएगी यह रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और कॉमेंट करके बताईए कैसे बनें आपके पास नहीं भले फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ लाहफेश